किसी भी बीमारी के आयविदिक चिकितसा यह हम से जुड़ियों रहने के लिए हमारी चैनल आयविदिक समधान को सब्सक्राब जरूर करें आए जानते हैं हिस्टिरिया को ठीक करने के कुछ देशी उपार केले के तने का ताजा रस्त हिस्टिरिया के रोगी को ठीक करने का अच्चु प्रुस्खा प्रती दिन दीन में तीन बार एके गलास केले के तने का ताजा रस्ता सेवन करने से लाबूत है थनिया 25 ग्राम और सर्प गंधा 10 ग्राम लिलाकर पारिक चुट परे एक दो ग्राम की मात्रा में रातरी में सोते समय जल के साथ सेवन करने से हिस्टिरिया में फैदा होता है चुकंदर की एक कप ताजा जूस में एक डीस को आउले का जूस मिलाकर प्रती दिन सुबह पीना चाहिए एक महने तक इसके नियमित सेवन से अवश्य ही हिस्टिरिया का नास होता है हिस्टिरिया का दोरा पढ़ने पर हिंग सुन्धाने से भी रहत नहीं सरपगंधा की जड़ का चुन बना कर एक गराम की मातरा में सुबा शाम एक कप दूद के साथ सेवन करना चाहिए यह प्रियोग तब तक जारी रहना चाहिए जब तक हिस्टिरिया पूरी तरह ठीक नहीं हो जाता है इसका प्रियोग मिर्गी रोग में भी किया जाता है हिस्टिरिया दोरे में प्याज काटकर सुन्धाने से रोगी को होश आ जाता है अगर आपके जहन में कोई सवाल या परमर्चों तो कमेंट ज़रू करें धन्यवाद